सेम प्राइस में मिलने वाले हमारे पास दो phone है, realme और redmi के दोस्तों। हाँ, हम बात करेंगे उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस और तैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी मिलने वाले ये वेरिएंट realme का है ट्वेल्व प्रो प्लस और redmi का नोट थर्टीन प्रो प्लस जो मिलता है इकतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी। दोनों वेरिएंट सिमिलर प्राइस में मिलते हैं दोस्तों। दोनों में डिफरेंट क्या है, आप video पूरा देखना, आपको पता लगेगा कि ये दोनों ही phone में फ़र्क क्या है, दोनों ही में से बेस्ट कौन सा है।
बैक साइड में वेगन लेदर design आपको दोनों ही phone के अंदर मिलती है, जबकि redmi के अंदर दो वेरिएंट के अंदर आपको ग्लॉसी फिनिशिंग वाले भी मिलते हैं, ब्लैक और वाइट, जबकि realme के अंदर दोनों ही कलर के अंदर आपको मिलता है वैगन लेदर। बैक साइड के अंदर आपको मिलता है वैगन लेदर, आपको अच्छी क्वालिटी का मिलता है दोनों ही phone के अंदर, जो कि आपको प्रीमियम लुक आपको इन दोनों ही phone में मिलता है। तो बात करते हैं दोस्तों डिस्प्ले की। डिस्प्ले इन दोनों phone के अंदर कितना मिलता है, कैसा मिलता है। 6.70 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज़ का 10 बिट एमोलेड डिस्प्ले आपको मिल जाता है realme के अंदर। 6.67 इंच का 1.5 के रेजुलेशन वाला 120 हर्ट्ज़ 12 बिट एमोलेड डिस्प्ले जो कि आपको redmi के अंदर मिलता है। दोनों ही phone के अंदर आपको वाटर रजिस्ट्रेशन मिल जाता है आई पी सिक्सटी एट और I P sixty five. Redmi के अंदर बात करें तो 1800 नीट ब्राइटनेस मिलती है, जबकि realme के अंदर 950 नीट नीट्स की ब्राइटनेस आपको मिलती है। तो दोनों ही phone में डिस्प्ले 120 हर्ट्ज़ की मिलती है, ब्राइटनेस दोनों ही phone की अच्छी है, सिमिलर है। दोनों ही phone के अंदर आपको realme के अंदर एंड्रॉयड 14 मिलता है, जबकि redmi के अंदर Android 13। Corning Gorilla glass की बात करें, दोनों ही phone के अंदर आपको विक्टस कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन दिया है जो कि लेटेस्ट है। दोनों ही phone के सिमिलर आपको क्वालिटी मिलती है, बिल्ड क्वालिटी सेम मिलती है, डिस्प्ले दोनों की सेम है, अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले मिलती है आपको, दोनों में एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। जबकि redmi की बात करें तो थोड़ी अप लेवल की डिस्प्ले आपको मिल जाती है, जिसका रेजुलेशन अच्छा मिल जाता है आपको और रिफ्रेश रेट थोड़ी अच्छी मिल जाती है। तो दोस्तों दोनों ही phone में सिमिलर है, दोनों डिस्प्ले की बात करेंगे 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है, रिफ्रेश रेट दोनों की सेम है, क्लियरिटी दोनों डिस्प्ले की सेम है। जो स्पीड की बात करें तो दोनों ही phone की सिमिलर है, जबकि आपको प्रोसेसर मिलता है realme के अंदर स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू का और redmi के अंदर आपको processor Dimensity seven two double zero का अल्ट्रा स्मूथ प्रोसेसर आपको मिल जाता है। दोनों ही गेमिंग प्रोसेसर है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिलता है इस phone के अंदर, अच्छा मिलता है। हाइब्रिड चार्जिंग एक सौ बीस वोट का, एक सौ बीस वोट का, वन ट्वेंटी वोट का, जो कि हंड्रेड परसेंट उन्नीस मिनट में करता है। सिक्सटी सेवन वोट का चार्जिंग आपको मिलता है realme के अंदर। Five G, four G, two G, three G सारे बैंड सपोर्टेड है इन phone के अंदर। स्पीड अच्छी है दोनों ही phone की, चार्जर कैपेसिटी अच्छी है। realme के अंदर सिक्सटी सेवन वोट का सुपर हुक चार्जिंग मिलता है, जबकि redmi के अंदर आपको वन ट्वेंटी वोट का सुपर फास्ट चार्जिंग मिल जाता है। तो दोस्तों तो दोनों ही phone अपने अपने सेगमेंट में अच्छे हैं, बेटर है, लेकिन redmi कहीं कहीं जगह नंबर अपडेट है और नेक्स्ट लेवल का परफॉर्मेंस देता है दोस्तों। तो दोस्तों दोनों ही phone बेस्ट है, जबकि हम बात करेंगे कि redmi के अंदर आपको डिस्प्ले, चार्जिंग, प्रोसेसर थोड़ा नेक्स्ट लेवल का मिलता है। और प्रोसेसर की बात करेंगे दोनों ही दोस्तों, दोनों ही गेमिंग प्रोसेसर है, तो दोनों ही phone में अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं दोस्तों। सेम प्राइस के अंदर बात करेंगे camera 50 megapixel O I S main camera, 64 megapixel telephoto lens और 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, वो भी 4K recording के साथ आपको मिल जाता है। realme के अंदर camera सेंसर थोड़ा बड़ा मिलता है, जबकि redmi के अंदर आपको मिल जाता है 200 megapixel O I S camera, 8 megapixel ultra wide और 2 मेगापिक्सल मैक्रो camera, जबकि इसमें आपको टेलीफोटो लेंस नहीं मिलता, वो realme में आपको मिलता है। camera में realme बेस्ट है। realme के अंदर सोनी सेंसर मिलता है, इसके अंदर सैमसंग सेंसर आपको मिल जाता है। वेगन लेदर बैक साइड में आपको phone मिल जाता है। ड्यूअल कलर एलईडी फ्लैश दोनों phone के अंदर आपको मिल जाती है। तो दोनों ही phone के अंदर camera क्वालिटी बेस्ट है दोस्तों। कैमरे के मामले में दोनों सेम परफॉर्मेंस करते हैं, जबकि टेलीफोटो लेंस से थोड़ा realme आगे होता है। 16 मेगापिक्सल का फ्रंट camera मिल जाता है redmi के अंदर। realme के अंदर 32 मेगापिक्सल का सेल्फी camera मिलता है। कैमरे के मामले में realme आगे है redmi से। तो camera के लिए आपको चाहिए तो कैमरे के लिए आपको realme बेस्ट पड़ेगा। नीचे की तरफ आपको दोनों ही phone में dual SIM plus micro USB C type आपको मिल जाता है। चार्जिंग यूएसबी नहीं मिलता, सी टाइप चार्जिंग मिल जाता है। और इसके नीचे साइड में आपको लाउड स्पीकर के लिए स्पीकर मिल जाता है, माइक मिल जाता है, एयरफोन जैक दोनों ही phone के अंदर आपको नहीं मिलने वाले हैं। ड्यूअल सिम आप दोनों ही phone के अंदर मिलने वाली है। सेम design दोनों ही phone के अंदर मिल जाते हैं। थ्री डी कर्व design दोनों ही phone के अंदर आपको सिमिलर मिलती है दोस्तों। जो camera design है वो दोनों ही phone के अंदर अलग है। डोल्बी एटमॉस दोनों ही phone में आपको मिलने वाला है, जबकि redmi के अंदर आपको I R blaster remote sensor Redmi के अंदर ये प्लस पॉइंट मिलने वाला है, जो कि realme के अंदर आपको नहीं मिलता है। नॉइज़ कैंसलेशन माइक दोनों ही phone के अंदर मिलता है। दोनों ही phone के अंदर आपको एज डिस्प्ले मिल जाती है। राउंड design दोनों phone में सिमिलर है, दोनों साइड में सेम design आपको मिल जाती है। तो दोस्तों दोनों ही phone के अंदर तीन तीन कलर अवेलेबल है। realme के अंदर रेड, ब्लू और बिंग वाइट मतलब गोल्ड कलर जैसा मिल जाता है, जबकि इसके अंदर ब्लू, वाइट और ब्लैक, redmi के अंदर तीन कलर है। कवर के अंदर ये phone कुछ लुक में ऐसे लगते हैं और ये redmi का, redmi के अंदर ब्लैक कवर मिलता है और उसके अंदर realme के अंदर आपको ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है। तो दोनों ही phone अपनी अपनी जगह अच्छा है, किसी में camera अच्छा है तो किसी में प्रोसेसर अच्छा है, किसी में आपको डिस्प्ले अच्छी मिलती है तो किसी में आपको design अच्छी मिलती है। तो दोस्तों दोनों सेम phone है, आप कोई भी ले सकते हो।